Hello student, welcome to the my channel. तो स्टूडेंट, आज की वीडियो में जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो हैं आर्टिकल बेस्ड एमसीक्यूज़, जो जो कि आपके exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक वीडियो को पूरा देखने के लिए बने रहें और सब्सक्राइब करना ना भूल रहे हैं। तो स्टूडेंट, आज की वीडियो का जो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है वो क्वेश्चन है कि the dash more has dash more one want, इनमें से कौन सा आर्टिकल यहाँ पर यूज्ड होगा? तो जल्दी से कमेंट करें इसका आंसर। तो क्या रहेगा इसका आंसर स्टूडेंट, जल्दी से बताएँ क्या लगेगा इसकी जगह आंसर। क्या वो दा और ए होगा, दा दा लगेगा, ए ए लगेगा या ए और दा लगेगा? जल्दी से कमेंट करें। इसका जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो थोड़ा इस तरह से रहेगा, the more one has the more one wants. ठीक है, तो इस तरह का जब कंपेरेटिव डिग्री लगती है तो दा का इस्तेमाल करते हैं, तो हमने रूल पहले से पढ़ के रखा है, तो यही इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे, one of the student of the class writes dash date on dash black board every day. तो इसका क्या आंसर बताएंगे, जल्दी से कमेंट करें स्टूडेंट। क्या वो ए और दा है, दा और ए है, दा दा है या दा और एन है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो है सी। यहाँ पर भी दा यूज होगा और यहाँ पर भी दा का ही इस्तेमाल होगा। ठीक है, the black board and the date, date के साथ भी दा का इस्तेमाल होता है। Doctor Radhakrishnan was dash more famous philosopher than a politician. तो क्या इसका राइट आंसर रहेगा? ए है, बी है, सी है या डी है? मतलब इनमें ये तीन में से कोई आर्टिकल लगता है या कोई आर्टिकल नहीं लगता। जल्दी से कमेंट करें इसका भी आंसर। तो स्टूडेंट इसका जो राइट आंसर आपके पास रहेगा वो रहेगा अ मोर फेमस फिलोसफर। ठीक है, doctor Radhakrishnan was a more famous philosopher, यहाँ ए का इस्तेमाल होगा, तो C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे कह रहा है the the dash higher you go the colder it is. ठीक है, तो इसका आंसर जल्दी से कमेंट करें student. Dash higher you go dash colder it is, क्या लगेगा? वो ए अदा होगा, दा दा होगा, ए एन होगा या एन दा होगा? जल्दी से कमेंट करें इसका भी आंसर। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो लगेगा the higher you go the higher colder it is. ठीक है, कंपेरेटिव डिग्री दा का इस्तेमाल यूज करेंगे। ठीक है, ठीक है, उसके बाद the eggs are sold by dash dozen, तो क्या यूज करेंगे? ए एंड the. ठीक है, तो हमने रूल पढ़े थे, अगर आपको रूल्स का पता नहीं है तो आप मेरी प्लेलिस्ट पे जाके आर्टिकल्स और डिटरमाइनर की कंबाइंड वीडियो है वो देख सकते हो, तो फिर इस वीडियो पर आए तो आपको आंसर देने में आसानी होगी। 28 का जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट, तो वो आपके पास यहाँ लगेगा द, ठीक है। क्वांटिटी होती है ना, क्वांटिटी, उन क्वांटिटीज़ के साथ हम किसका इस्तेमाल करते हैं, द का, ना ए का ना एन का, तो द का इस्तेमाल होता है, याद रखें। 29 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि which on dash light, which switch on dash light, the लगेगा, ए लगेगा, एन लगेगा या कोई नहीं लगेगा। जल्दी से कमेंट करें इसका भी आंसर। तो स्टूडेंट्स का जो राइट आंसर रहेगा तो वो रहेगा स्विच ऑन द लाइट, ठीक है। तो द यूज होगा यहाँ पर, switch on the light, switch on the light, ना कि स्विच ऑन अ लाइट, ठीक है। कह रहा है 30 question, he is dash unlucky man, ठीक है। तो क्या यूज करेंगे, द, ए, एन या कोई आर्टिकल नहीं लगेगा। जल्दी से कमेंट करें इसका भी आंसर। आई होप आपने इसका आंसर भी गेस कर लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो है एन, ठीक है। क्या लगेगा, an. B is the right answer. Next चलिए, the lion is dash king of a beast, the use होगा, एन यूज होगा या ए यूज होगा या कोई आर्टिकल यूज नहीं होगा। जल्दी से कमेंट करें 31 का, तो उसका आंसर भी यहाँ पर द ही यूज होगा। Lion is the king of beast, सब बीस्ट में से लायन जो है सबका क्या है, किंग है। I eat an egg dash day, ठीक है। तो यहाँ किसका इस्तेमाल करोगे, कौन सा आर्टिकल यूज करोगे, द, ए, एन। तो क्या होगा, डेज के साथ में या डे के साथ में कौन सा आर्टिकल यूज किया जाता है स्टूडेंट, जल्दी से कमेंट करें। तो I eat an egg a day, मैं हर रोज का एक एग खाता हूँ, ठीक है, याद रखना। तो अगला, I want to be an MP, rules याद रखें, इस तरह की एब्रीवेशन के साथ में हमेशा आप एन का इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शंस भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। चलिए अगले पे, give, give me dash umbrella, ये तो बचपन से पढ़ाया जाता है आपको, ठीक है। यहाँ कौन सा आर्टिकल यूज करोगे, जल्दी से कमेंट करके बताएं। तो जल्दी से कमेंट करें स्टूडेंट। हम्म, क्या यूज करेंगे यहाँ पर, the, A is the right answer, ठीक है, A is the right answer. Give me the umbrella which you bought yesterday. चलिए नेक्स्ट पे, he died without the dash, without dash हायर, ठीक है। तो इस तरह के वर्ड में एच साइलेंट वाले या आयर पढ़ेंगे ना, एच साइलेंट है तो जहाँ पे एच साइलेंट होता है वहाँ पर एन का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर B is the right answer रहेगा, एन का इस्तेमाल करेंगे। चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट कि during dash meal he talks about dash garden, ठीक है। तो क्या आर्टिकल यूज करेंगे? ए ए, दा दा, ए दा, द ए। क्या आएगा इसका राइट आंसर? जल्दी से कमेंट करें। तो 36 क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो रहेगा the meal the garden, the meal the garden, the meal the garden, और B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash youngest boy has just started going to dash school. तो कौन सा आर्टिकल यूज करेंगे यहाँ पे? A the, the the, the A, A A. तो कौन सा इसका राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट 37 का? तो जो इसका राइट आंसर रहेगा तो वो इस तरह से रहेगा, the youngest boy has just started going to the school, to the school, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट पे you should always carry dash umbrella. वहाँ पे अम्ब्रेला के साथ दा यूज किया था क्योंकि स्पेसिफिक चीज थी। यहाँ क्या यूज करोगे? जल्दी से कमेंट करें। ए यूज करेंगे, एन या एनी। ये भी आपने बचपन में सेंटेंस बहुत बार पढ़ा होगा, ठीक है। I hope आपने गेस कर लिया होगा आंसर। तो B is the right answer, an use करेंगे, एन अम्ब्रेला, ठीक है, याद रखना अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, ठीक है। यहाँ पे आ की आवाज़ मतलब ए की तरह की आवाज़ आ रही है और ए जस्ट वॉवल है ये, याद रखना। साउंड ऑफ वॉवल्स के साथ हम किसका इस्तेमाल करते हैं? साउंड ऑफ वॉवल के साथ हम इस्तेमाल करते हैं एन का। The thief was sent to dash prison, तो क्या लगाएँगे? ए, एन, द या कोई आर्टिकल नहीं। जल्दी से कमेंट करें इसका भी आंसर। तो यहाँ ना मुझे आर्टिकल लगता हुआ नहीं दिखता स्टूडेंट, यहाँ आर्टिकल लगा के गलती मत करना। तो सीधा सेंटेंस पढ़ के एक बार देख लो, ठीक है। कह रहा है the thief was sent to prison, the thief was sent to prison, no article use in here, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 40 question, dash meat you cooked taste good, a and the no article, क्या यूज करेंगे? तो the meat you cooked taste good, C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि our city will have dash university soon. तो क्या यूज करेंगे, ए एन द या नो आर्टिकल्स। तो क्या राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट यहाँ पर? 41 का जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो रहेगा आ यूनिवर्सिटी। यूनिवर्सिटी में जो साउंड आ रही है ना इस वर्ड्स में, वो कॉन्सोनेंट की साउंड है, और कॉन्सोनेंट के साउंड के साथ हम किसका इस्तेमाल करते हैं, ए का। चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वो क्या था कि dash elephant is vegetarian and a no article या द, क्या यूज करेंगे 42 पे, जल्दी से कमेंट करें, ठीक है। यहाँ ना एलिफेंट जो है ना एक अलग सी चीज़ बताई जा रही है, एक डिफरेंट चीज़, यूनिक चीज़, जिसके साथ अगर आप यूज़ करोगे आर्टिकल तो वो किसका इस्तेमाल करोगे यहाँ पर, द का, तो D is the right answer रहेगा। 43 क्वेश्चन क्या कह रहा है स्टूडेंट कि this is dash car I bought yesterday, तो क्या यूज कर सकते हो यहाँ पर, जल्दी से कमेंट करें। नो आर्टिकल, ए एन या द, जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर क्या रहेगा स्टूडेंट। आई होप आपने गेस कर लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, ठीक है, द कार, क्या लगेगा, the car. D is the right answer, the car, this is the car I bought yesterday, ठीक है, याद रखना। अब मैंने ये भी बताया था कि यूनिट ऑफ मेजरमेंट के साथ किसका इस्तेमाल करते हो आर्टिकल्स में, कह रहा है the dash unit means a measurement, ठीक है, तो क्या यूज करोगी, ए एंड द, किसका इस्तेमाल करोगी, या कोई आर्टिकल नहीं लगेगा। जल्दी से कमेंट करें इसका आंसर। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट, यहाँ पर यूनिट ऑफ मेजरमेंट की बात तो है, मगर यहाँ directly units of measurement word use कर सकते हो, कोई आर्टिकल लगाने की जरूरत नहीं है, तो C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 45, he is dash honest official. अब मैंने जब ऑनेस्ट को पढ़ा, एच साइलेंट है, तो एच जब भी साइलेंट होगा तब आप एन का यूज करोगे बिना किसी चीज को देखे। अगला क्वेश्चन है Taj Mahal is built of dash marble. Taj Mahal किस तरह के मार्बल से बना है उसके बारे में पूछ रहा था, ठीक है, तो या मार्बल से बना वो बता रहा है, सॉरी, ठीक है, तो कौन सा आर्टिकल यूज करोगे, ए एन द या नो आर्टिकल, जल्दी से कमेंट करें 46 का। तो जो 46 का राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो रहेगा Taj Mahal is built of marble, no article use in here, याद रखना। यहाँ पर भी डायरेक्टली यहाँ बन जाएगा, यहाँ पर प्रीपोजिशन यूज्ड हुई है, ठीक है, तो Taj Mahal is built of marble, a marble, an marble, the marble नहीं चलेगा। चलिए नेक्स्ट पे He is dash European, ठीक है, जल्दी से करें कमेंट इसका right answer. A an no article या दा, किसका इस्तेमाल करेंगे 47 में? तो I think सबने इसको गस कर लिया होगा। यहाँ पर ई तो साइलेंट है, तो यहाँ पर अगर वर्ड यूज़ करें तो यूरोपियन, ठीक है, तो यो का वर्ड यूज़ हो रहा है, यहाँ पे कॉन्सोनेंट की साउंड आ रही है तो ए का इस्तेमाल करोगे। ही इज़ अ यूरोपियन, क्या लगाएंगे? ही इज़ अ यूरोपियन। तो इसका राइट आंसर क्या रहा स्टूडेंट? बी। चलिए 48 क्वेश्चन पे, let us play, let us play dash chess, क्या लगाओगे? A an no article the, किसका इस्तेमाल करेंगे? जल्दी से कमेंट करें राइट आंसर इसका स्टूडेंट, जल्दी से बताएं। इस पे भी कोई आर्टिकल नहीं लगता स्टूडेंट, राइट आंसर क्या रहेगा? सी, ठीक है। Let us play chess, the chess, an chess, a chess नहीं यूज करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, he looks as stupid as dash owl, a an the या नो आर्टिकल, क्या लगाएंगे 49 क्वेश्चन में? जल्दी से कमेंट करें। I hope आपने इसका भी आंसर अच्छे से गेस कर लिया होगा स्टूडेंट। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट वो है बी एन, एन ऑल, ठीक है, एन ऑल। ऑल में ओ की साउंड आ रही है तो ए ई आई यू यू में वॉवल आ रहा है, तो इसका मतलब आप एन यूज करेंगे, तो B is the right answer. 50 question क्या कह रहा है स्टूडेंट कि डैश सन शाइन ब्राइटली, ठीक है, सन क्या चीज़ है? एक अलग यूनिक क्वांटिटी चीज, तो ऐसी चीज़ों के साथ क्या लगाओगे? सीधा सीधा बिना सोचे बिना ऑप्शन देखे क्या लगाओगे? दा का यूज करोगे, द सन शाइन ब्राइटली। अगला क्वेश्चन 51 कह रहा है man is an intelligent creature, man dash man is an intelligent creature, an a the, किसका इस्तेमाल करोगे या कोई आर्टिकल नहीं लगेगा? जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो यहाँ पर भी सीधा बोलोगे, मैंने स्टार्टिंग पे बोल भी वही दिया था, ठीक है, man is an intelligent creature, no article used here, ठीक है, याद रखना। Next question, Buxar, Buxar is dash historical town, ठीक है, an historical town, the historical town, a historical town या no article used in here. जल्दी से 52 का आंसर करें, ठीक है। तो 52 का आंसर जो रहेगा स्टूडेंट आपके पास वो रहेगा बॉक्सर इज अ, बॉक्सर एक हिस्टोरिकल टाउन है, ठीक है। तो हिस्टोरिकल में एच जो है यहाँ पर हिज जो है किसका साउंड दे रहा है? ये दे रहा है कॉन्सोनेंट का, तो ए का यूज़ करेंगे, यूनिक है, ठीक है। आगे I have come without dash umbrella, ठीक है, an a the no article, क्या यूज़ करोगे 53 के साथ?
53 के साथ जो आप यूज़ करोगे तो क्या यूज़ करते हो, एन अम्ब्रेला, ठीक है। आगे है क्लीन डैश फ्लोर प्रॉपरली, क्या यूज़ करोगे, a the an no article. जल्दी से कमेंट करें। जो इसका राइट आंसर रहेगा स्टूडेंट 54 का वो रहेगा B, the floor. The floor पढ़ने में लग रहा है, clean the floor, clean the floor. My neighbour is dash honest person, ठीक है, ऑनेस्ट में एच साइलेंट तो एन का यूज करोगे। I hope इस वीडियो में जितने क्वेश्चन करवाएं उनके में उनमें कोई डाउट नहीं आया होगा, सब क्लियर आएंगे, आपके exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।